Good morning, good morning, good morning. चलिए करते हैं क्लास स्टार्ट आज की हम, है ना। आज है हमारी TIME AND DISTANCE की क्लास 11। एक बहुत अच्छी खबर है आप लोगों के लिए कि आपकी जो प्रॉब्लम थी ना सबसे बड़ी कि सर क्वालिटी का कुछ करिए, तो क्वालिटी का बहुत अच्छा सॉल्यूशन मैंने निकाला है, बहुत बढ़िया, है ना। अब जो ये क्लास है ना आपके सामने, ये 250 से 300 एम बी ज़्यादा की नहीं होगी एक घंटे की क्लास आपकी, समझ रहे हो। ये जो एक घंटे की क्लास होगी ना आपकी, ये 250 से 300 एम बी बस मैक्सिमम, उससे ज़्यादा नहीं होगी अब आपकी, है ना। और क्वालिटी भी आप बेहतर फील करोगे पुराने वाले से, 300 एम बी में केवल, ठीक है ना, क्लियर। तब इजी हो गया आपके लिए क्लासेस को देखना। सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो डेटा वाली थी ना हमारी, वो बिल्कुल क्लियर हो गई अब, है ना। मजा आएगा बिल्कुल पढ़ने में अब, ठीक है। चलिए TIME AND DISTANCE क्लास 11, और ध्यान रखें type 7, the most important type 7 TIME AND DISTANCE का, समझ आई बात, ठीक है। टाइप 7, टाइप 7 के क्वेश्चंस देखकर कई लोगों को थोड़ा थोड़ा डर लग रहा होगा, इतने बड़े बड़े सवाल क्या है क्या नहीं। मैं इजी करूंगा इन सवालों को, है ना, मेरी जिम्मे, आपको लोड नहीं लेना है। मैं किस लिए हूं, यदि आप लोड ले रहे हो, सवाल इतना बड़ा है तो फिर मेरा इंपॉर्टेंस ही खत्म हो जाएगा ना, ठीक है। तो मेरी जिम्मेदारी आपको सवालों को इजी करना, ठीक है। TIME AND DISTANCE एक दुनिया है, लंबी चौड़ी दुनिया है, पेशेंस रखना पड़ेगा, भागना नहीं, फटाफट कंप्लीट करना है ना। अभी TIME AND DISTANCE में ट्रेन्स भी आएगा, रेलगाड़ियाँ, रेलगाड़ी की भी अपनी दुनिया है पूरी TIME AND DISTANCE, समझ आई बात। रेलगाड़ियाँ दी है मैंने टाइप 10 और 11 में शायद, ठीक है ना। कुछ एक क्वेश्चंस और नहीं दे पाया हूं मैं शीट में, वो भी मैं अलग से लिखवाऊंगा, एक और शीट बना के आपको दूंगा, ठीक है ना। चलिए टाइप 7 पर आते हैं, है ना। टाइप 7 स्टार्ट करते हैं हम, ठीक है। एक क्वेश्चन लिखिए आप टाइप 7 के लिए। वैसे तो क्वेश्चन से कई सारे शीट में अवेलेबल है, लेकिन मैं जो क्वेश्चन बोल रहा हूं वो क्वेश्चन लिखिए आप लोग टाइप 7 का। लिखो जरा क्वेश्चन जल्दी से लिखिए फटाफट से। टाइप 7 लिखो क्वेश्चन जल्दी से, लिखिए क्वेश्चन। एक रेलगाड़ी, एक रेलगाड़ी, एक रेलगाड़ी इंदौर से चलती है, a train starts from Indore, एक रेलगाड़ी इंदौर से चलती है परंतु, परंतु 200 किलोमीटर के बाद दुर्घटनाग्रस्त हो जाती है। A train starts from Indore but it meets with the accident after 200 kilometres. A train starts from Indore but it meets with the accident after 200 kilometres. एक रेलगाड़ी, एक रेलगाड़ी इंदौर से चलती है परंतु 200 किलोमीटर के बाद दुर्घटनाग्रस्त हो जाती है। A train starts from Indore but it meets with the accident after 200 kilometres. But it meets with the accident after 200 kilometres. एक रेलगाड़ी इंदौर से चलती है परंतु 200 किलोमीटर के बाद दुर्घटनाग्रस्त हो जाती है। फुल स्टॉप, पूर्ण विराम, फुल स्टॉप, पूर्ण विराम, है ना। इसके बाद इसकी चाल, वास्तविक चाल की तीन चौथाई हो जाती है। इन दिस वे, इंग्लिश वाले, in this way, in this way मत लिखो, wrong wrong, in this way नहीं, ड्यू टू दिस, इंग्लिश वाले, है ना, फुल स्टॉप लगाने के बाद due to this its speed becomes three by fourth of the original speed. Due to this its speed becomes three by fourth of the original speed. इसकी वजह से इसकी चाल वास्तविक चाल की तीन चौथाई हो जाती है। इसकी वजह से इसकी चाल वास्तविक चाल की तीन चौथाई हो जाती है। Due to this its speed becomes three by fourth of the original speed. Due to this its speed becomes three by fourth of the original speed. इसकी वजह से इसकी चाल वास्तविक चाल की तीन चौथाई हो जाती है। और इस प्रकार सेंटेंस ब्रेक नहीं करना, कंटिन्यू। और इस प्रकार एंड इन दिस वे, और इस प्रकार यह रेलगाड़ी अपने गंतव्य स्थान पर चार घंटे देरी से पहुंचती है। And in this way, and in this way train, and in this way train reach the destination four hours late. In this way the train reach the destination four hours late. In this way the train reach the destination four hours late. और इस प्रकार यह रेलगाड़ी अपने गंतव्य स्थान पर चार घंटे देरी से पहुंचती है। और इस प्रकार यह रेलगाड़ी अपने गंतव्य स्थान पर चार घंटे देरी से पहुंचती है। And in this way the train reach the destination four hours late. Full stop पूर्ण विराम, फुल स्टॉप पूर्ण विराम। अब आगे लिखना, यहां फुल स्टॉप पूर्ण विराम लगा दो, आगे लिखना। यदि यह रेलगाड़ी, यह, यदि यह रेलगाड़ी तीन सौ किलोमीटर और आगे दुर्घटनाग्रस्त होती, यदि यह रेलगाड़ी तीन सौ किलोमीटर और आगे दुर्घटनाग्रस्त होती, नहीं नहीं नहीं, वेट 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 वेट, यदि यह रेलगाड़ी यहां से काट दो पूरा, आप कुछ और समझ लोगे, गलत डायरेक्शन चले गए। यदि यह रेलगाड़ी से काट दो, यूं लिखो, यदि यही दुर्घटना, यदि यह रेलगाड़ी नहीं, यदि यही दुर्घटना तीन सौ किलोमीटर और आगे होती, यदि यही दुर्घटना तीन सौ किलोमीटर और आगे होती तो यह रेलगाड़ी केवल तीन घंटे विलंब से पहुंचती। यदि यही दुर्घटना तीन सौ किलोमीटर और आगे होती तो यह रेलगाड़ी तीन घंटे विलंब से पहुंचती। तो यह रेलगाड़ी तीन घंटे विलंब से पहुंचती। इंग्लिश वाले, if the accident, If the accident had occurred, if the accident had occurred 300 kilometers further, if the accident had occurred 300 kilometers further, then the train reached the destination 3 hours late only. If the accident had occurred 300 kilometers further, if the accident, if the same accident, वहां लिख लो same accident, same, if the same accident had occurred 300 kilometers further, if the same accident had occurred 300 kilometers further, then the train reached the destination, then the train reached the destination 3 hours late only. Then the train reached the destination 3 hours late only. Then the train reached the destination 3 hours late only. तो रेलगाड़ी केवल 3 घंटे देरी से पहुंचती। Then the train reached the destination 3 hours late only. तो रेलगाड़ी केवल 3 घंटे देरी से पहुंचती। Then the train reached the destination 3 hours late only. तो रेलगाड़ी केवल 3 घंटे देरी से पहुंचती। फुल स्टॉप, पूर्ण विराम सब लगा लो। अब आगे लिखो, रेलगाड़ी की वास्तविक चाल तथा यात्रा की कुल दूरी ज्ञात करें। रेलगाड़ी की वास्तविक चाल तथा यात्रा की कुल दूरी ज्ञात करें। Find the original speed of train and the total distance. Find the original speed of train and the total distance. रेलगाड़ी की वास्तविक चाल तथा यात्रा की कुल दूरी ज्ञात करें। Find the original speed and the total distance. रेलगाड़ी की वास्तविक चाल तथा कुल दूरी ज्ञात करें। 2 सेकंड रुकना जरा, थोड़ा कैमरा क्लीन कर दूं मैं, फॉन्ट क्लियरली विजिबल नहीं है, कैमरा क्लीन कर दूं, 2 सेकंड रुकिए जरा, है ना। यस, अभी ठीक हुआ ना। हम्म, 2 सेकंड रुको जरा। अब देखो मैं करता हूं इजी सारे टास्क आपके लिए, है ना। हाँ चलिए, अभी अच्छा दिख रहा है ना, now it's good, looking good. ठीक है, चलो अभी देखो क्या है कहानी, मैं आपको बताता हूं। अभी जो क्वेश्चन लिखवाया मैंने आराम से शांति से, ये जो एक क्वेश्चन लिखवाया, सिर्फ इस एक क्वेश्चन को ही आपने समझना है, सिर्फ इसी एक क्वेश्चन को आपने समझना है, टाइप 7 पूरा कंप्लीट हो जाएगा। समझ आई बात? आराम से, बहुत प्यार से, बहुत शांति से मैं धीमे से करवाऊंगा ना, पेशेंस रखना है। टाइप 7 अपनी दुनिया है एक बड़ी, ठीक है, आराम से शांति से मैं बताता हूं आपको, ठीक है।
है ना, क्लियर। अब देखिए यहां पर क्या है कहानी। हाँ, और एक और, ऑफलाइन खुलेगा तब पढ़ाई स्टार्ट करेंगे, ये सब छोड़ दो आप लोग, ऑनलाइन पढ़ना चालू करें और ऑनलाइन पे ही ध्यान दें। समझ आ रही बात? अभी नोटिस आया है गवर्नमेंट का कि 30 सितंबर तक, 30 सितंबर, 30 सितंबर तक अभी स्कूल कॉलेज बंद रहेंगे, कोचिंग 30 सितंबर, 30 अनलॉक फोर, फोर्थ पार्ट अनलॉक का आया है, उसके जो टर्म्स एंड कंडीशन उसमें बताया है कि 30 सितंबर तक अभी कोचिंग क्लासेस और बंद रहेंगे, 30 सितंबर तक। उसके बाद ये भी कंफर्म नहीं किया कि 30 सितंबर बाद खोल देंगे, ऐसा नहीं बोला, ऐसा नहीं बोला 30 सितंबर तक बंद रहेगा उसके बाद खुलेगा, बस उन्होंने बढ़ाया है कि 30 सितंबर तक बंद रहेंगे। समझ आई बात? उसके बाद खोल देंगे ऐसा कंफर्मेशन नहीं है। समझ आ रही बात? तो जहां तक मेरे को ऐसा लग रहा है कि देखो जो कोरोना के केसेस है और जो अमेरिका में जो इंसिडेंट हुआ कि भैया स्कूल खोले थे वैसे ही 97,000 लोग अचानक कोरोना पॉजिटिव हो गए, तो कहीं ना कहीं डर है कि भैया स्कूल कॉलेज खोल देंगे, बच्चों के बीच में कोरोना फैल गया तो कहीं ना कहीं वो भी प्रॉब्लम है, ठीक है। बता दूं गवर्नमेंट का नजरिया ये है कि धीमे धीमे करके लोग गाड़ी आगे बढ़ाएंगे। समझ आ रही बात? अचानक कुछ नहीं खुलना है, बता दूं आपको बहुत मुश्किल होगा, बहुत मुश्किल होगा, चाहे इकोनॉमिकली कितनी ही परेशानियां आ जाए, लेकिन कोरोना को लेकर रिस्क नहीं लेंगे, बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेंगे, जहां तक मेरे को लग रहा है ना, आई एम नॉट श्योर, ठीक है। लेकिन 30 सितंबर तक तो अभी क्लोज है, बिल्कुल बिल्कुल नहीं खुलेगा, समझ आ रही बात। और 30 सितंबर बाद भी जहां तक मेरे को ऐसा लग रहा है कि ये ना इनकी प्लानिंग तो है कि मतलब 3-4 महीने और अभी चलाएं, लेकिन 3-4 महीने एक साथ नहीं बोलेंगे, एक एक महीना करके धीमे धीमे बोलेंगे। समझ आ रही बात? जहां तक मेरे को ऐसा लग रहा है। तो आप ऑनलाइन पर कृपया ध्यान दें अभी, ठीक है, टाइम लगेगा, ठीक है ना। तो चलिए, है ना, ये क्वेश्चन देखा आप लोगों ने। अब देखिए क्या है सवाल भैया। अब शॉर्टकट की बात करें सबसे पहले तो इतना बड़ा सवाल तो लिखवा दिया सर, इसका शॉर्ट ट्रिक मुझसे पूछोगे ना, शॉर्ट ट्रिक देखो मैं यदि होता, ये जो सवाल लिखवाया ना, इस सवाल को मैं होता तो एग्जाम में कैसे करता, पहले वो बता देता हूं। मैं परीक्षा में होता इस सवाल को कैसे करता मैं बता देता हूं। चाल तीन चौथाई हो गई, यानी कि 4 से 3, तो टाइम का रेशियो हो जाएगा 3 से 4, 4 घंटा डिले, 3 घंटा डिले, 1 घंटे का फर्क है, 1 बराबर 1 घंटा तो 3 बराबर 3 घंटा। एक्सीडेंट 300 किलोमीटर आगे हुआ था, 3 घंटे में 300, तो भैया चाल आ गई प्रति घंटा 100, 100 किलोमीटर प्रति घंटा, ये चाल आ गई ओरिजिनल चाल। इतने में कर देता मैं, 100 किलोमीटर प्रति घंटा चाल। अब डिस्टेंस की बात करें, डिस्टेंस निकाल देता हूं। देखो 4 से 3 घंटा, 1 घंटे में 300, तो 4 घंटे में 1200, 200, 1400 किलोमीटर डिस्टेंस आएगा। देखो कोई गलत नहीं बता रहा हूं, मैं होता तो इस सवाल को ऐसे करता एग्जाम में, ठीक है। अब आप ये ध्यान रखें, इस सवाल को जिस प्रकार से जितने सस्ते में जितना इजीली मैंने किया, आपको भी यहां तक आना है। समझ आई बात? तो आपको यहां तक आने के लिए सबसे पहले मैं जो बता रहा हूं ना, उसको आराम से शांति से आप लोगों को सीखना है। समझ आई बात? मैं सिखाऊंगा, फिर जो रास्ता सिखाऊंगा उस रास्ते पर आपको बार-बार घुमा घुमा के प्रैक्टिस करवाऊंगा। समझ आई बात? यहां तक लेकर आऊंगा आपको कि आप क्वेश्चन को इस प्रकार से करें। समझ आई बात? लेकिन आप थोड़ा सा पेशेंस रखें, शांति रखें। समझ आई बात है ना? थोड़ा सा इंक डाल लूं क्या मैं? थोड़ा सा इंक डाल लेता हूं, है ना। रुको जरा, करते हैं स्टार्ट अपन, है ना।
क्वालिटी का इश्यू हमारा खत्म हो गया अब, है ना। 250 से 300 एमबी मैक्सिमम एक क्लास, जितनी बार चाहो उतनी बार रिपीट कर करके देखो, कोई इश्यू नहीं है। और दूसरी चीज़ ना, कम मेमोरी की जब मूवी होती है ना तो वो चलती भी अच्छी है, नेट का प्रॉब्लम भी नहीं होता। समझ में आ रही बात? यदि नेट स्पीड कम हो ना और कम मेमोरी का वीडियो हो तो इजीली चल जाता है। ज़्यादा मेमोरी का वीडियो नेट स्पीड यदि स्लो हो तो नहीं चलता। तो नेट स्पीड यदि थोड़ी स्लो होगी, प्रॉब्लम होगी, तो भी अब अच्छे से चलेगा आपका। पूरा क्लीन करवाया सॉफ्टवेयर, पूरा अपडेशन किया है टेक्निकल टीम वालों ने। चलो देखो, हाँ चलो देखो, मिटाता हूँ इसको। अब सवाल को करते हैं आराम से, शांति से, है ना। देखो कहानी ऐसी है कि टाइप 7 ही कर रहे हैं, मिटा दूं, और time and distance की क्लास 11 ही आप जानते हो, मिटा देता हूँ, खाली कर लेता हूँ ना पूरा। चलो भैया, रेलगाड़ी इंदौर से निकली, सवाल पढ़ते जाता हूँ, स्ट्रक्चर बनाते जाता हूँ, है ना। रेलगाड़ी निकली कहाँ से? इंदौर से, क्लियर। चलो देखो जरा, ये रेलगाड़ी निकली भैया आपकी इंदौर से, है ना, ठीक है। थोड़ा नीचे लेता हूँ, यहाँ ले लेता हूँ, है ना। रेलगाड़ी इंदौर से निकली, कितने किलोमीटर चलने के बाद एक्सीडेंट हुआ? 200 किलोमीटर ना, मान लो ये 200 किलोमीटर हो गया है ना, कितना हो गया है? 200। ये यहाँ एक्सीडेंट हुआ, ये देखो ये एक्सीडेंट, ये एक्सीडेंट हुआ यहाँ पे, है ना। एक्सीडेंट होते ही रेलगाड़ी की चाल घट गई क्या? जैसे एक्सीडेंट हुआ रेलगाड़ी की चाल घट गई, है ना। घटकर कितनी हो गई? रेलगाड़ी की चाल घटकर हो गई तीन चौथाई, तीन चौथाई है ना। तीन चौथाई हो जाने का मतलब दो स्पीड है कहानी में, एक ओरिजिनल स्पीड है और एक न्यू स्पीड है। समझ आई बात? तो चाल हो गई भैया तीन चौथाई, यानी कि 4 से कितनी हो गई? 3। ओरिजिनल स्पीड 4 थी, नहीं तीन चौथाई हो जाने का मतलब एक का तीन चौथाई, एक था तो तीन चौथाई हो गया, है ना, एक था तो तीन चौथाई हो गया, क्लियर। ये ओरिजिनल स्पीड और ये नई वाली स्पीड तीन चौथाई। जैसे आधा हो जाने का मतलब एक का एक बटा दो, तो तीन चौथाई हो जाने का मतलब एक का तीन बाई चार। इसको सिंप्लीफाई करोगे, सिंप्लीफाई करोगे बताओ 4 से 3 आएगा कि नहीं आएगा? तो तीन चौथाई हो जाने का मतलब 4 में से चाल क्या हो गई? 3। क्लियर, इतनी सी बात, ठीक है। चाल हो गई तीन चौथाई, है ना, 4 में से कितनी हो गई चाल? 3, ठीक है। तो अब ध्यान देना, एक्सीडेंट हुआ, फिर उसके बाद रेलगाड़ी चली और अपने डेस्टिनेशन को पहुंची। मान लेते हैं ये यहाँ है डेस्टिनेशन, यहाँ उसको जाना था, यहाँ तक जाना था, ठीक है, पहुंची, ठीक है। अब आप देखना जरा, यहाँ से यहाँ तक ओरिजिनल चाल चली, इसके बाद चाल उसकी तीन चौथाई हो गई, यानी कि यहाँ से यहाँ तक की जो चाल है ना उसकी, ध्यान देना, यहां से यहां तक की जो चाल है वो है 4, है ना, और इसके बाद की जो चाल है ना, ध्यान देना, इसके बाद की चाल कितनी है उसकी, 3। ये इतना ध्यान देना पड़ेगा आपको, है ना, ठीक है, कि भैया एक्सीडेंट तक चाल 4 है और उसके बाद चाल क्या हो गई, 3, है ना, तीन चौथाई हो गई। अब वो क्या बोला गया, और इस प्रकार रेलगाड़ी 4 घंटे देरी से पहुंची। कितने घंटे देरी से, 4 घंटा। रेलगाड़ी 4 घंटा डिले पहुंची। अब आप जानते हो क्या 4 घंटे डिले का रीजन क्या है? 4 घंटे डिले का रीजन एक्सीडेंट नहीं है, एक्सीडेंट की वजह से चाल का कम हो जाना। यदि मान लो ये रेलगाड़ी पूरी यहां से यहां तक 4 की चाल से चलती तो क्या डिले होती? नहीं। तो डिले का रीजन जो है ना, वो डिले का रीजन हमें सॉल्व करने के लिए क्या पकड़ना है कि डिले का रीजन चाल घट जाना। यदि चाल 4 की होती, मान लो एक रेलगाड़ी जा रही है स्पीड से, है ना, और रास्ते में वो क्रॉसिंग होती है ना जहां से बस गाड़ियां निकलती है, समझ रहे हो बात को, है ना, आपने, आप भी गुजरे होंगे कई बार। रेलगाड़ी जा रही है अपनी स्पीड में, मान लो कोई रास्ते में आ भी गया तो उसको उड़ा के वो तो सीधे जाएगी ना। रेलगाड़ी मान लो स्पीड से जा रही है, रास्ते में कोई आया उसको उड़ाते हुए हवा में, सीधी रेलगाड़ी यदि अपनी स्पीड से चली गई तो क्या डिले होती? नहीं। इसका मतलब क्या है कि रेलगाड़ी ने जैसे किसी को उड़ाया, उड़ाते से रेलगाड़ी की चाल 4 के बजाय क्या हो गई, 3। ड्राइवर ने घबरा के चाल क्या कर ली, 3। रुकी नहीं गाड़ी, रेलगाड़ी रुकी नहीं है, रेलगाड़ी ने उड़ाया, उड़ाते से ही ड्राइवर को अच्छा नहीं लगा, उसने चाल 4 की बजाय क्या कर ली, 3। तो डिले, लेट होने, 4 घंटा लेट होने की वजह एक्सीडेंट नहीं है, रेलगाड़ी की चाल घट जाना है। समझ आई बात? चल अब आगे क्या बोला वो, अब आगे ये बोला यदि यही दुर्घटना 300 किलोमीटर और आगे हो जाती है, 300 किलोमीटर और आगे, तो चलो यही दुर्घटना, चलो भाई यही दुर्घटना 300 किलोमीटर और आगे हो जाती, मान लो यहां पर ये 300 किलोमीटर है, ये इसकी सीध में ले लो यहां पर ऐसे, ये 300 किलोमीटर है ना। यदि यही दुर्घटना यहां से 300 किलोमीटर और आगे हो जाती है ना, ये 300 किलोमीटर हो गया, ठीक है। यदि यही दुर्घटना 300 किलोमीटर और आगे हो जाती तो यह रेलगाड़ी केवल कितने घंटे देरी से पहुंचती? 3 घंटे, डेस्टिनेशन है ना। कितने घंटे देरी से पहुंचती? 3 घंटे। ये सवाल है कि भैया 200 किलो दुर्घटना गई, दुर्घटना होते से ही चाल 4 की बजाय क्या हो गई, 3, और 4 घंटे डिले हुआ। यदि यही दुर्घटना ती-, यहां से 300 किलोमीटर और आगे होती, ठीक है, तो रेलगाड़ी केवल 3 घंटे देरी से पहुंचती। अब सोचो जरा, एक्सीडेंट तक की चाल क्या है, 4, और एक्सीडेंट होने के बाद चाल क्या है, 3। तो वही कॉन्सेप्ट यहां भी काम करेगा, बोला नहीं है उसने। एक्सीडेंट तक चाल क्या होगी, 4, सीधी सी बात है, तो ध्यान देना है ना। एक्सीडेंट तक के चाल क्या होगी, 4, है ना, और एक्सीडेंट के बाद, चाल क्या होगी? 3। बोलो समझे कि नहीं समझे बात को, है ना? 4, और एक्सीडेंट के बाद चाल क्या होगी? 3। क्लियर है क्या इतनी सी बात है? चाल का पार्टीशन आपको समझ में आ रहा है, एक्सीडेंट तक चाल 4, एक्सीडेंट के बाद चाल क्या है? 3। क्लियर इतनी सी बात। अब सुनना मेरी बात, अब हमें निकालनी है चाल। अब ध्यान देना मैं किस प्रकार, ये मैंने क्या किया, अभी सवाल को पढ़ के केवल स्ट्रक्चर बनाया। 200 किलोमीटर दुर्घटना, दुर्घटना बाद चाल तीन चौथाई हो गई, 4 से चाल हो गई 3, और 4 घंटे डिले हुआ। डिले होने की वजह चाल का घट जाना है ना, ठीक है। अब यहां डिले कम हुआ क्योंकि यहां इस चाल से रेलगाड़ी थोड़ी ज्यादा चल ली, ओरिजिनल चाल से थोड़ी ज्यादा चल ली ना, तो घटी हुई चाल से कम दूरी तय करना पड़ी। यहां घटी हुई चाल से ज्यादा दूरी तय करना पड़ी, ज्यादा डिले हुआ। घटी हुई चाल से कम दूरी तय करना पड़ी, यहां घटी हुई चाल से इतनी दूरी और यहां डिक्रीज्ड स्पीड से केवल इतनी दूरी तय करनी पड़ेगी, इसलिए डिले कितना हुआ? कम। क्लियर। अब देखिए यहां पर क्या है कहानी, सुनिए आप लोग, ठीक है। ये स्ट्रक्चर बनाया मैंने सवाल का, ये था सवाल। अब मैं इस सवाल को कैसे करने वाला हूं ध्यान देना, किस प्रकार से लेने वाला है ना। अब मैं इस सवाल के 3 टुकड़े करूंगा इस दूरी के ना ओवरऑल। ये देखो दो ट्रेवलिंग है, एक ये और एक ये, ओरिजिनल ये हुआ और यदि ऐसा होता तो, दो कहानियां, 1 और 2, दो कैसे है ना। अब मैं क्या करूंगा, एक तो यहां से कट लगाऊंगा ऐसे करके, है ना, एक यहां से कट लगाऊंगा ऐसे करके, ये दो कट लगाऊंगा मैं यहां पर। ये यहां पे एक्सीडेंट हुआ है ना, यहां पे एक्सीडेंट हुआ, क्लियर। अब ध्यान देना यहां पर, अरे यार हट, लाइन टेढ़ी हो गई ना, हाँ क्लियर, ठीक है। अब देखिए यहां पर, अब मैं क्या करूंगा, अच्छा है मार्जिन 300 किलोमीटर का जानते होंगे आप लोग, है ना, है कि नहीं, मार्जिन 300 किलोमीटर का है ना, 300 किलोमीटर का। अब ध्यान देना, तीन टुकड़े हैं, एक ये पार्टीशन 1, समझ में यहां से स्टार्ट हुआ, ये यहां तक का 200 किलोमीटर का, एक ये पार्टीशन है, एक ये पार्टीशन है 300 किलोमीटर का, और एक ये पार्टीशन है दोनों का, है ना। अब देखो यहां की बात करूं तो यहां पे देखोगे आप तो यहां से यहां तक की चाल 4 है क्या, स्पीड, स्पीड लोकेट करनी है हमें। यहां से यहां तक की चाल बताओ 4 आएगी कि नहीं आएगी। अब यहां से यहां तक की यहां की चाल, यहां से यहां तक 4 है, ये 4 है तो यहां तो 4 आएगा ही ना इतने में, तो यहां भी चाल क्या आएगी 4, क्लियर। तो यहां की चाल 4, यहां की चाल 4। अब यहां की चाल और यहां की चाल देख लें क्या, यहां की चाल देखो जरा, इस पार्टीशन की 300 किलोमीटर की ये चाल 3 है, तो क्या ये भी 3 ही आएगा क्या, ये चाल 3 है तो बताओ ये भी 3 ही आएगा क्या। अब यहां देखो ये चाल यहां से यहां तक की 4 है क्या, तो यहां चाल 4 आएगी क्या, देखो जरा 4 चाल है ना, चाल 4 है तो यहां भी 4 ही आएगा कि नहीं आएगा। यहां चाल 3 है तो 3 आएगा, यहां 4 है तो 4 आएगा, क्लियर। अब यहां की बात करें इसके बाद यहां का और यहां का, तो यहां भी देखो 3 है और यहां भी चाल क्या है 3 है, क्लियर। अब ध्यान देना आप लोग, ये 3 टुकड़े हैं, 1 2 और 3, क्लियर। आपको ध्यान कहां देना है, आपको इस 300 किलोमीटर में ध्यान देना। आप सुनो मेरी बात, ठीक है। अच्छा इस टुकड़े में यहां भी चाल सेम है, इस टुकड़े में यहां भी चाल सेम है। एक ही सवाल को ऐसे सीखना है, एक ही सवाल को ऐसे सीखना है कि सारे सवाल खुद से कर ले, है ना, ठीक है। यहां चाल, इतना बड़ा स्ट्रक्चर बनाना नहीं है, सिर्फ ये यहां से हल हो जाएगा। ये चार तीन तीन चार तीन बराबर तीन घंटा सौ किलोमीटर प्रति घंटा, इसी का इमेजिनेशन होगा, ओरली काम होगा सारा इस सवाल का उत्तर, है ना। इसको हटाओ अभी, स्पीड, हाँ देखो क्या है कहानी, यहां भी चाल चार है, यहां भी चाल तीन तीन है। देखो यहां भी दोनों और चाल सेम है, यहां भी दोनों और चाल सेम है, तो समय में फर्क पड़ा इसकी वजह केवल ये तीन सौ किलोमीटर है क्या? देखो जरा, यहां भी चाल दोनों और सेम है, यहां भी चाल दोनों और सेम है, तो जो टाइम में फर्क पड़ा है उसकी वजह केवल ये तीन सौ किलोमीटर है क्या? बोलो जरा मेरे को बताओ, मैं क्या पूछ रहा हूं आपसे, उसकी वजह केवल ये तीन सौ किलोमीटर है क्या नहीं है? क्या दिख रहा है यार आज तो सच में यार, कितना मजा आ रहा है पढ़ने में, है कितना अच्छा दिख रहा है, बिल्कुल क्लियरली कैमरा क्वालिटी। इधर देखो आप लोग, यहां भी चाल सेम है, यहां भी चाल सेम है, तो सीधी सी बात है जो डिफरेंस आया है टाइम में ये केवल इसी तीन सौ किलोमीटर की वजह से आया है क्या? समझ में आ रही बात? अब ध्यान देना, स्पीड, एक मिनट शांति, बिल्कुल शांति। स्पीड का रेशियो तीन से चार है क्या? देखो जरा, यहां की स्पीड और यहां की स्पीड का रेशियो तीन से चार है। यदि स्पीड का रेशियो तीन से चार है तो बताइए टाइम का रेशियो चार से तीन आएगा क्या? टाइम का रेशियो इनवर्स होता है ना, स्पीड का रेशियो तीन से चार है तब बताओ टाइम का रेशियो चार से तीन आएगा कि नहीं आएगा? ऐसे क्रॉस होता है ना, ऐसे होता है ना स्पीड और टाइम इनवर्स। बोलो बताओ टाइम का रेशियो चार से तीन आएगा कि नहीं आएगा? यदि स्पीड का रेशियो तीन से चार है, टाइम का रेशियो चार से तीन आएगा कि नहीं आएगा? सबसे पहले आपको यह समझना है समय में फर्क पड़ने की वजह, टाइम में डिफरेंस आने की वजह न तो ये वाला है न ही ये वाला है। यहां भी चाल सेम है, यहां भी चाल सेम है, तो समय में फर्क ना तो यहां से बना न ही समय में फर्क यहां से बना। वो जो समय में एक घंटे का फर्क है वो केवल यहां और यहां लिए गए समय का फर्क है। ये जो एक घंटा कम हुआ है, ये एक घंटे की कमी सिर्फ इस तीन सौ किलोमीटर की तुलना में यहां तीन सौ किलोमीटर में एक घंटे की कमी होगी कि नहीं होगी? ये जो एक घंटा कम हुआ न तो यहां से कम हुआ, सेम चाल है। ये जो एक घंटा कम हुआ न तो यहां से हुआ, सेम चाल है। ये एक घंटा कम कहां से हुआ? सीधी सी बात है, इस तीन सौ किलोमीटर की तुलना में इस तीन सौ किलोमीटर में जाने में एक घंटा घटा होगा कि नहीं घटा होगा? ये एक घंटे की कमी यहीं से बनी कि नहीं बनी? इस तीन सौ किलोमीटर की तुलना में इस तीन सौ किलोमीटर में बताइए एक घंटा कम है कि नहीं है? तो एक घंटे की कमी यहीं से बनी कि नहीं बनी? मतलब यहां के समय में इस तीन सौ किलोमीटर के टाइम से नीचे वाले तीन सौ किलोमीटर का टाइम एक घंटा कम है क्या? ये सच्चाई जान गए कि नहीं जान गए?
स्पीड और टाइम आपस में इन्वर्स कब हो? जब डिस्टेंस कांस्टेंट हो। बताओ ये भी दूरी 300, ये भी दूरी 300, जब डिस्टेंस सेम हो तो स्पीड और टाइम आपस में इन्वर्स होते कि नहीं होते? यदि स्पीड का रेशियो 3 से 4 है तो यहां से यहां के टाइम का रेशियो 4 से 3 आएगा कि नहीं आएगा? तो ऊपर का टाइम 4 यूनिट है और नीचे का टाइम 3 यूनिट है। यहां की 300 किलोमीटर का समय, यदि स्पीड का रेशियो 3 से 4 है तो टाइम का रेशियो 4 से 3, यानी कि इस 300 किलोमीटर में लिया गया समय 4 यूनिट है, इस 300 किलोमीटर में लिया गया समय 3 यूनिट है। बोलो समझे कि नहीं समझे? इस 300 किलोमीटर में लिया गया समय 4 यूनिट है, इस 300 किलोमीटर में लिया गया समय 3 यूनिट है। अब ऊपर का टाइम 4 यूनिट है, नीचे का टाइम 3 यूनिट है, तो बताओ यहां की तुलना में यहां का टाइम 1 यूनिट कम है कि नहीं? बोलो जरा, यहां की तुलना में यहां का समय 1 यूनिट कम है कि नहीं है? तो अब देखो इस 4 से 3 को 1 यूनिट कम है कि नहीं है, बताओ जरा। देखो यार आप लोग vyapam जैसे नहीं करना है ना, है ना, कि इतना सारा लिख दिया सर, ऐसा नहीं यार, है ना, बी सेंसिबल, ठीक है। इधर देखो आप लोग, तो यहाँ का समय 4 यूनिट है, यहाँ का समय 3 यूनिट है, तो समय में कमी 1 यूनिट जो है वो 1 यूनिट सच में 1 घंटे के बराबर है कि नहीं? यहाँ का 4 यूनिट, यहाँ का 3, समय का डिफरेंस 1 यूनिट बराबर सच में भी 1 ही घंटा आएगा कि नहीं आएगा? तो टाइम डिफरेंस कितना है? 1 यूनिट। 1 यूनिट बराबर कितना है? 1 घंटा। यही लिख रहा हूं, है ना, फेस एक्सप्रेशन ठीक रखना है ना। 1 यूनिट बराबर 1 घंटा, 1 यूनिट बराबर 1 घंटा है ना, ठीक है, ठीक है। यदि 1 यूनिट बराबर 1 घंटा तो नीचे का समय 3 यूनिट बराबर 3 घंटा आएगा क्या बताओ? नीचे का समय 3 यूनिट बराबर बताइए 3 घंटा आएगा क्या? नीचे का समय 3 यूनिट बराबर 3 घंटा आएगा क्या? यदि 1 यूनिट बराबर 1 घंटा तो नीचे का समय 3 यूनिट बराबर 3 घंटा आएगा कि नहीं आएगा बताओ जरा। 1 यूनिट बराबर 1 घंटा तो 3 यूनिट बराबर 3 घंटा, 4 यूनिट बराबर 4 घंटा। ऊपर का समय 4 घंटा, नीचे का समय 3 घंटा। इस 300 किलोमीटर का समय 4 बराबर 4 घंटा, इस 300 किलोमीटर का समय 3 बराबर 3 घंटा। तो ऊपर का समय 4 घंटा, नीचे का समय 3 घंटा। अब हमें निकालनी है ओरिजिनल स्पीड। क्या निकालनी है हमें? ओरिजिनल स्पीड। अब देखो सुनना, ओरिजिनल स्पीड है ना, अब ध्यान देना। अच्छा, यहां भी रेलगाड़ी ने 300 किलोमीटर तय किया, यहां भी रेलगाड़ी ने 300 किलोमीटर तय किया। रेलगाड़ी ने ओरिजिनल स्पीड से कौन सा 300 किलोमीटर तय किया? वास्तविक चाल से, बिना एक्सीडेंट वाली वास्तविक चाल से, एक्सीडेंट के पहले वाली वास्तविक चाल से ये 300 किलोमीटर तय हुआ क्या? 300 किलोमीटर ये तो एक्सीडेंट की बाद वाली चाल से तय हुआ, तो, तो वास्तविक चाल से तय नहीं हुआ होगा ना ये 300, ये एक्सीडेंट के पहले वाला है ना, तो यहां से वास्तविक चाल से तय हुआ कि नहीं हुआ? तो रेलगाड़ी की ओरिजिनल स्पीड वहीं से वहीं से निकलेगी जहां रेलगाड़ी ने ओरिजिनल स्पीड से डिस्टेंस कवर किया।
रेलगाड़ी की ओरिजिनल स्पीड कहां से निकलेगी? जहां रेलगाड़ी ने ओरिजिनल स्पीड से डिस्टेंस कवर किया, तो ओरिजिनल स्पीड एक्सीडेंट के पहले वाली स्पीड, तो ये 300 किलोमीटर ऊपर वाला तो एक्सीडेंट के बाद वाला है, यानी कि ओरिजिनल स्पीड नीचे वाले से आएगी क्या? ओरिजिनल स्पीड से रेलगाड़ी नीचे में चली है क्या? नीचे वाला 300 किलोमीटर ओरिजिनल स्पीड से तय किया रेलगाड़ी ने, क्योंकि 300 किलोमीटर के बाद एक्सीडेंट हुआ कि नहीं हुआ, क्लियर? तो ओरिजिनल स्पीड वहां से निकालोगे जहां ओरिजिनल स्पीड से रेलगाड़ी चली है, तो ओरिजिनल स्पीड से रेलगाड़ी नीचे से चली कि नहीं चली? तो नीचे वाले इस ट्रैक से ओरिजिनल स्पीड आएगी कि नहीं आएगी? इसलिए एक बराबर एक घंटा, तो मैंने ऊपर वाला समय चार बराबर चार घंटा ही निकाला। ऊपर वाला समय निकालोगे तो वहां से तो एक्सीडेंट के बाद वाली स्पीड आएगी, ये वाली। हमें ओरिजिनल स्पीड चाहिए फोर वाली, तो फोर वाली स्पीड यहां से आएगी कि नहीं आएगी, क्लियर? तो इसलिए मैंने ऊपर का समय नहीं निकाला, कहां का निकाला? नीचे का। एक बराबर एक घंटा, तो चार बराबर चार घंटा नहीं निकाला, तीन बराबर तीन घंटा, यानी कि ये वाला समय तीन घंटा है कि नहीं है? यानी कि रेलगाड़ी 300 किलोमीटर तीन घंटे में गई कि नहीं गई? 300 किलोमीटर तीन घंटे में गई कि नहीं गई? ऊपर की बात करोगे तो ऊपर में 300 किलोमीटर चार घंटे में गई है रेलगाड़ी। चार घंटे में 300 तो प्रति घंटा पिचहत्तर आएगा। प्रति घंटा क्या आएगा? पिचहत्तर। समझ आई बात? तो प्रति घंटा पिचहत्तर ये नई वाली चाल, एक्सीडेंट के बाद वाली चाल, पिचहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा। यहां क्या है, ओरिजिनल स्पीड कैसे आएगी? ओरिजिनल टाइम तीन घंटा, तीन घंटे में तीन सौ, प्रति घंटे सौ आएगा कि नहीं आएगा? तो बताओ, सौ किलोमीटर प्रति घंटे ओरिजिनल स्पीड आएगी कि नहीं आएगी? बोलो जरा। वेट, चिंता में छोड़ूंगा नहीं ऐसे हवा में आपको, मैंने ऐसे रस्सी पकड़ा दी हवा में आपको लटका दिया और मैं छोड़ के भाग गया, ऐसा नहीं करूंगा, है ना, चिंता नहीं करो, ठीक है, किनारे तक ले जाऊंगा, शांति रखो, है ना। तो बताइए ओरिजिनल स्पीड 100 किलोमीटर प्रति घंटे है क्या? क्लियर है इतनी सी बात आप लोगों के ना? वास्तविक चाल कितनी आएगी? 100 किलोमीटर पर आवर, क्लियर, 100 किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। अब देखिए यहां पर क्या है कहानी, समझ में आई ना? नीचे से ऊपर से निकालोगे तो ऊपर से 75 किलोमीटर प्रति घंटे, तो सीधी सी बात है स्पीड का रेशियो चार से तीन है। ओरिजिनल स्पीड चार बराबर कितनी आई? सौ। यदि चार बराबर सौ, तीन बराबर पिचहत्तर, वैसे भी आ जाएगी नई स्पीड तो, या फिर डायरेक्ट आपको नई स्पीड निकालना है तो नई स्पीड ऊपर वाले से, क्योंकि ऊपर में रेलगाड़ी एक्सीडेंट के बाद वाली नई स्पीड से चली है, तो चार बराबर चार घंटे में तीन सौ प्रति घंटा पिचहत्तर का हिसाब किताब लगेगा, तो नई स्पीड ऊपर से आ जाएगी सीधे पिचहत्तर, और ओरिजिनल स्पीड नीचे से आएगी सौ किलोमीटर प्रति घंटा। तो किसी एक की स्पीड को निकाल के रेशियो का यूज करके दूसरा यहां से भी निकाल सकते हो, या फिर डायरेक्ट यहां से भी 300 किलोमीटर तीन घंटे में प्रति घंटा सौ ओरिजिनल और 300 किलोमीटर चार घंटे में प्रति घंटा पिचहत्तर, नई स्पीड पुरानी स्पीड दोनों आ जाएगी, ओरिजिनल स्पीड पुरानी स्पीड, है ना। समझ आई बात आप लोगों को, क्लियर है इतनी सी बात, ठीक है। अब इसी चीज को हम यहां पे करते हैं सीधे, स्पीड का रेशियो चार से तीन है तो बताइए टाइम का रेशियो तीन से चार आएगा कि नहीं आएगा? क्लियर? तो टाइम का डिफरेंस एक यूनिट बराबर एक घंटा है कि नहीं, बोलो जरा। अब मैं किधर जाऊंगा? जिधर ओरिजिनल स्पीड होगी उधर जाएंगे ना, इधर पे काम थोड़ी ना करेंगे। ओरिजिनल स्पीड निकालने के लिए ओरिजिनल स्पीड के उधर काम करेंगे। एक बराबर एक घंटा तो तीन बराबर तीन घंटा, यानी कि तीन घंटे में रेलगाड़ी तीन सौ किलोमीटर गई कि नहीं गई?
अरे यही काम करना ना आपको। चाल यदि चार से तीन हो गई, चाल यदि चार से तीन हो गई तो टाइम का रेशियो बताइए तीन से चार आएगा कि नहीं आएगा? समझ में आ रही बात? अब आप जानते हो ओरिजिनल स्पीड निकालनी है ना, तो एक बराबर एक घंटा, टाइम का डिफरेंस एक बराबर एक घंटा। आप जानते हो पूरा पिक्चर 300 किलोमीटर के ऊपर है कि नहीं? ये पिक्चर हमेशा किसके ऊपर बनेगा? ये 300 किलोमीटर। न तो इधर से कोई फर्क पड़ता सेम चाल है, न इधर से कोई फर्क पड़ता सेम चाल है। ये सारा गेम किसके ऊपर खेलोगे? किस यात्रा पे? 300 kilometre, same distance, distance same, एक ही दूरी को, एक ही दूरी 300 किलोमीटर को दो अलग अलग चाल। ये 300 किलोमीटर क्या है? जितना एक्सीडेंट आगे शिफ्ट हो रहा ना, यदि यह दुर्घटना 200 किलोमीटर आगे होती, यदि यह दुर्घटना 100 किलोमीटर आगे होती, यदि यह दुर्घटना 500 किलोमीटर आगे होती, तो जो किलोमीटर है ना, एक्सीडेंट की जो शिफ्टिंग हो रही जितना किलोमीटर, उसके ऊपर हमेशा गेम प्ले होगा। समझ आई बात? चाल यदि चार से तीन है तो समय हो जाएगा तीन से चार। समझ आई बात? अब आप जानते हो ओरिजिनल चाल न्यू चाल, तो ओरिजिनल वाला कॉलम नया वाला कॉलम आपको पता है, यहीं से इमेजिन करना है। क्लियर? देखो टाइम, टाइम चार से तीन हुआ ना, टाइम चार से तीन, नई स्पीड से पुरानी स्पीड में टाइम कम लगेगा, है ना। चार से तीन, ये देखो जैसे टाइम चार से तीन है, यहाँ टाइम चार से तीन है, एक बराबर एक घंटा, क्योंकि यहाँ चार घंटे यहाँ तीन घंटे, एक घंटा कम है कि नहीं है, तो चार से तीन एक बराबर एक घंटा कम है कि नहीं है, तो एक बराबर एक घंटा। तो अब आप किस कि, किधर जाओगे, या तो नए वाले कॉलम पे जाओ, पुराने वाले। अब आपको ओरिजिनल स्पीड निकालनी है तो ओरिजिनल की ओर जाओ, एक बराबर तीन बराबर तीन घंटे में तीन सौ, ओरिजिनल स्पीड से तीन घंटे में तीन सौ और नई स्पीड से चार घंटे में तीन सौ, तो चार घंटे में तीन सौ करोगे तो पिचहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा आएगा कि नहीं आएगा? समझ आ रही है बात क्लियर? लेकिन हमें ओरिजिनल स्पीड निकालनी तो इधर जाना है, तो इधर यदि निकालोगे तो चार घंटे में, इधर चार घंटे में तीन सौ तो प्रति घंटा पिचहत्तर नई स्पीड बनेगी, तीन घंटे में तीन सौ प्रति घंटा सौ बनेगी। तो बताओ यही चीज यहां से इमेजिन करोगे कि नहीं करोगे? जैसे ही सवाल आया कि चाल तीन चौथाई हो जाती है तो चार में से कितनी होगी? तीन। चाल चार में से तीन तो समय तीन से चार, क्योंकि आप समझ जाओगे ये गेम कहां चल रहा है, कहां चल रहा है, वो तीन सौ किलोमीटर जितना एक्सीडेंट आगे शिफ्ट हुआ उसके ऊपर। चार से तीन तो डिस्टेंस सेम है तो तीन से चार, क्लियर? तो जितना भी एक्सीडेंट आगे शिफ्ट हो उसी के ऊपर ये गेम चलेगा हमेशा। तो जो भी टाइम डिफरेंस है सीधा यहां अप्लाई हो जाएगा, क्योंकि न तो इसकी वजह से टाइम में डिफरेंस आया, न इस टाइम डिफरेंस आया, केवल उस तीन सौ की वजह से। तो तीन सौ के ऊपर ही सारा टाइम डिफरेंस अप्लाई हो जाएगा पूरा, है ना। एक बराबर एक घंटा, तीन बराबर तीन घंटा, तीन घंटे में तीन सौ, तो प्रति घंटा चाल कितनी आएगी? सौ। तो अब ये सवाल यदि मैं आपसे बोलूं तो आप शायद ओरली भी कर सकते हो इस सवाल को, जहां तक मेरा सोचना और मेरा मानना है। बिल्कुल आप इस सवाल को ओरली कर सकते हैं बहुत अच्छे से, जहां तक मेरा सोचना और मेरा मानना है। चार तीन तीन चार एक बराबर चार घंटा तीन घंटा एक बराबर एक घंटा तीन बराबर तीन घंटा, तीन घंटे में तीन सौ प्रति घंटा सौ। समझ आई कि नहीं बात? बस अब मैं थोड़ी देर ना आपकी प्रैक्टिस इसी पे करवाऊंगा। अभी दूरी निकालना नहीं बताऊंगा मैं, केवल मैं अभी चाल पे रखूंगा आपको, क्लियर? दूरी निकालने का भी शॉर्ट ट्रिक है इसका, बहुत शानदार। समझ आ रही बात? बहुत शॉर्ट तरीके से आप इसकी दूरी भी निकाल सकते हैं। समझ आ रही बात मैं क्या कह रहा हूं आप लोगों को, ठीक है, है ना? एक दूरी निकालने का टाइम निकाल लिया, आप डिस्टेंस निकालने का ट्रेडिशनल तरीका है, है ना।
एक बार मैं आपको एक तो शॉर्ट तरीका डिस्टेंस निकालने का, वो शॉर्ट तरीका अभी नहीं बताना चाह रहा मैं। यदि वो शॉर्ट तरीका अभी बताऊंगा तो ये चाल और वो डिस्टेंस वाला तरीका उलझ जाएगा, आपस में मिक्सअप हो जाएगा, ठीक है। अभी मैं आपको बिल्कुल बेसिक ट्रेडिशनल तरीका यदि बताऊं ना मैं आपको डिस्टेंस निकालने का, वो ये है कि आप टोटल डिस्टेंस को मान लो डी, क्या मान लो डी, टोटल डिस्टेंस को क्या मान लो डी, क्लियर। अब सुनना मेरी बात है ना, यदि मैं बात करूं टाइम की, ठीक है ना, तो टाइम डिस्टेंस अपॉन स्पीड से आता क्या नहीं आता, आता क्या नहीं आता। चलो यहां से यहां तक टोटल टाइम कितना लगा, टाइम कैलकुलेट करते हैं, समय दूरी बटा चाल से आता कि नहीं आता, यहां से यहां तक का टोटल टाइम कैलकुलेट करते हैं। अच्छा ये रेलगाड़ी आप बताओ जरा, ये रेलगाड़ी 200 किलोमीटर 100 की चाल से चली कि नहीं चली? अरे 200 किलोमीटर ओरिजिनल स्पीड से चली, 100 की स्पीड से चली कि नहीं चली बताओ। तो टाइम 2 घंटा आएगा कि नहीं आएगा, क्लियर। 200 किलोमीटर 100 की चाल से टाइम 2 घंटा आएगा कि नहीं आएगा, क्लियर, समझ आई बात है ना। डिस्टेंस अपॉन स्पीड से बनेगा टाइम, तो 200 किलोमीटर 100 की चाल से बताओ यहां का टाइम 2 घंटा आएगा। फिर उसके बाद 300 किलोमीटर 75 की चाल से है क्या बताओ, 300 किलोमीटर 75 की चाल से ना भैया, एक्सीडेंट के बाद चाल 75 हुई कि नहीं हुई? 300 किलोमीटर 75 की चाल से आपने 4 यूनिट बराबर 4 घंटा, यहां का भी समय 4 घंटा है कि नहीं है? 4 यूनिट बराबर 4 घंटा, यहां का भी समय 4 घंटा है कि नहीं? क्लियर। ये ट्रेडिशनल तरीका बता रहा हूं मैं, सजेस्ट करूंगा आपको कि आपको इस तरीके से यहां आंसर नहीं निकालना है, डिस्टेंस का वैल्यू इस तरीके से नहीं निकालना है, लेकिन चाल के साथ साथ इसको फ्री में बता रहा हूं मैं। अभी आपका कंसंट्रेशन फोकस कहां रखो, चाल पर। अभी मैं चाल की प्रैक्टिस करवाऊंगा, डिस्टेंस का शॉर्ट तरीका भी नहीं बताऊंगा, डिस्टेंस का बेसिक तरीका बता रहा हूं, बिल्कुल ट्रेडिशनल आपको निकालने का। समझ आई बात? डिस्टेंस का शॉर्ट तरीका नहीं, इसको बस फ्री में देख लो साइड में, ताकि स्पीड और डिस्टेंस दोनों आ जाए आपका, ठीक है। फिर डिस्टेंस का शॉर्ट तरीका बताऊंगा इसकी प्रैक्टिस करने के बाद, क्लियर। हाँ, 300 किलोमीटर 75 की चाल से 4 घंटे, क्लियर है ना। उसके बाद है ना time distance upon speed, clear, 4 घंटे। उसके बाद ये दूरी कितनी बची? अच्छा डी में से 500 गया तो ये दूरी बताओ डी माइनस पाँच सौ है कि नहीं है? डी में से 500 गया तो दूरी डी माइनस पाँच सौ है कि नहीं है? तो टाइम डिस्टेंस अपॉन स्पीड से आएगा, स्पीड क्या है 75, बताओ आएगा कि नहीं आएगा? अरे भैया डी में से 500 गया तो डी माइनस पाँच सौ, तो यहां का समय दूरी बटा चाल, तो दूरी डी माइनस पाँच सौ और यहां की चाल 75 है, क्योंकि एक्सीडेंट के बाद पूरी चाल 75 है, है ना। ये टोटल टाइम आ गया क्या यहां से यहां तक का बताओ, आया कि नहीं आया टोटल टाइम? 200 किलोमीटर में 2 घंटे, 300 किलोमीटर 4 घंटे, यहां का टाइम इतना, टोटल टाइम आ गया यहां से यहां तक का। अब इसी टाइम को निकालने का एक और तरीका, इसी टाइम को निकालने का एक और तरीका, ठीक है ना। आप जानते हो 4 घंटे का डिले हुआ है, है ना, ठीक है। तो यदि ये रेलगाड़ी लेट ना होती, यदि एक्सीडेंट ना होता, ठीक है, तो ओरिजिनल टाइम कितना लगता? यदि रेलगाड़ी लेट ना होती तो ओरिजिनल टाइम कितना लगता? डी बटा सौ।
बताओ रेलगाड़ी लेट ना होती तो ओरिजिनल टाइम, अरे डी की दूरी 100 की चाल से तय होती कि नहीं होती पूरी? यदि रेलगाड़ी का एक्सीडेंट ना होता तो वास्तविक समय जो लगना था डी दूरी पूरा 100 की चाल से तय करती कि नहीं करती? 100 के बाद एक्सीडेंट की वजह से 75 ना होती ना। यदि रेलगाड़ी लेट ना होती तो टोटल टाइम डी बटा 100 आता कि नहीं आता ओरिजिनल टाइम? लेकिन 4 घंटा लेट है तो डी बाई सौ प्लस चार, टोटल टाइम इतना लिया कि नहीं लिया? ओरिजिनल टाइम डी बाई सौ लेना था, लेकिन 4 घंटा लेट है तो यहां पे जो एक्चुअल समय लिया है, ये जो समय लिया है टोटल, ये डी बाई सौ प्लस चार घंटा है कि नहीं बताओ जरा। रेलगाड़ी लेट ना होती तो टाइम कितना लगना था सही समय पे पहुंचने के लिए? डी की दूरी 100 की चाल से, डी बाई सौ डिस्टेंस अपॉन स्पीड, लेकिन 4 घंटा लेट हुई है यानी कि ओरिजिनल टाइम से 4 घंटा ज्यादा लिया कि नहीं लिया? तो यही समय डी बाई सौ प्लस चार से भी आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? तो यहां से आप डी का वैल्यू निकाल सकते हो। समझ आई बात क्लियर? यहां से डी का वैल्यू निकालोगे तो ये आएगा, कितना आएगा? एक बराबर तीन सौ चार बराबर चौदह सौ आएगा, निकाल लेना। 1400 लगा देख लो, सेटिस्फाई करेगा। 14 और 4 16 घंटा आ जाएगा, 16, तो यहां 1400 लगाओगे, 1400 माइनस पाँच सौ आएगा 900, है ना, 16, एक मिनट कितना आ रहा है 1400, 14 और 4 18 घंटा आ रहा है टोटल। 1400 लगाओगे तो 18 घंटा, यहां भी 18 आ जाएगा। देखो 1400 माइनस पाँच सौ कितना होगा, 900, 912, हाँ 18, ठीक है ना, डी बराबर 1400। ये बिल्कुल बेसिक तरीका डिस्टेंस निकालने का, ठीक है। लेकिन हमें इस रास्ते नहीं जाना, डिस्टेंस निकालने का मैं आपको दूसरा तरीका बताऊंगा, समझे? इसको हटाओ अभी, ये ऐसे दिखाया मैंने आपको, ठीक है ना। शायद हो सकता कई लोगों को ये चीज नहीं गई हो दिमाग में, है ना, वैसे जानी चाहिए जिस प्रकार से मैंने एक्सप्रेस किया आपके सामने, बिल्कुल समझ में आना चाहिए, ठीक है। चलो छोड़ो इसको, अब हम कहाँ फोकस करेंगे, चाल पर, ठीक है। तो एक बार मैं आपको एक बात बताता हूँ, ठीक है ना, जैसे फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, थोड़ा सा स्ट्रक्चर को फिर से एक बार मैं ड्रॉ करता हूं, ठीक है ना, और जो शीट के क्वेश्चन है कुछ कुछ वो भी करते हैं हम। सिर्फ चाल निकालने की बात करूंगा मैं अभी, मैं अभी सिर्फ क्या निकालने की बात करूंगा, चाल, दूरी नहीं। सारे सवालों का लाइन से मैं आपको चाल निकालना सिखाऊंगा केवल अभी, दूरी नहीं। पहले सारे सवालों की चाल निकालेंगे ताकि चाल पे आत्मविश्वास बन जाए, उसके बाद सारे सवालों की एक साथ दूरी निकालेंगे। समझ आई बात? चलो देखो पहले चाल पे आते हैं, है ना, ठीक है। तो चलिए देखिए, कहानी कुछ ऐसी है कि आज सिर्फ चाल निकालना ही सीखेंगे हम, टेंशन नहीं लो आप लोग, है ना। सिर्फ स्पीड पे मैं आपका हाथ सेट करूंगा, ठीक है। फिर से जो क्वेश्चन लिखवाया इसी को लूंगा मैं, जो क्वेश्चन लिखवाया फिर से इसी को लूंगा मैं, ठीक है ना। चलो भैया 200 किलोमीटर चली रेलगाड़ी, दुर्घटना हुई, इस प्रकार रेलगाड़ी 4 घंटा देरी से पहुंची, ठीक है, है ना। तो तीन चौथाई यहां से यहां तक की चाल क्या है, 4, और इसके बाद की यहां से यहां तक की चाल क्या है, 3। यदि यह रेलगाड़ी 300 किलोमीटर आगे दुर्घटना होती, कितना किलोमीटर आगे, 300, ये यहां पे ये 300 किलोमीटर है ना, दुर्घटना होती तो रेलगाड़ी केवल 3 घंटे देरी से पहुंचती। कितने घंटे, 3 घंटे, क्लियर है ना।
तीन घंटे देरी से पहुंचती, ठीक है। अब कुछ नहीं करना है, है ना। अब एक्सीडेंट तक की चाल चार है ना, एक्सीडेंट तक की चाल चार है और एक्सीडेंट के बाद की चाल क्या है, तीन। क्लियर। अब इसको सेट कर लो, तीन सौ किलोमीटर को पकड़ लो यहां पर। अब देखो चाल, चाल चार है, चार, यहां चाल क्या है, तीन है, तो यहां भी क्या आएगी चाल तीन, यहां भी चाल क्या है तीन है, तो यहां भी चाल क्या आएगी तीन। तीनों टुकड़ों में वन टू थ्री, तीन बॉक्स है ना। यहां भी चाल क्या है चार, यहां चाल क्या है, यहां भी चार है, यहां चाल क्या है तीन। अब आप देखो जो टाइम में एक घंटे का फर्क पड़ा है, ये एक घंटे का फर्क पड़ने की वजह आप समझ पा रहे हो? एक घंटे का फर्क, यहां चाल में फर्क नहीं है, यहां से टाइम में डिफरेंस नहीं हुआ, यहां भी टाइम में टाइम में डिफरेंस कहां से आया, केवल यहां से। तो चाल का रेशियो यदि तीन से चार है तो बताइए टाइम का रेशियो चार से तीन होगा कि नहीं होगा, बताओ जरा। क्यों, क्यों उल्टा कर सकते हैं? क्योंकि डिस्टेंस सेम है, ये भी तीन सौ है और ये भी कितना है तीन सौ। जब डिस्टेंस सेम होगा तो सवाल हमेशा किस पे सॉल्व होगा, सिर्फ इसी मार्जिन पे सवाल हल होंगे हमेशा। बस इसी चीज को पकड़ना है, सवाल पढ़ के ये चीज सीधे इमेजिन करना है वहां पर कि चार चार से तीन समय, ओरिजिनल चाल चार थी, नई चाल तीन, चार चार से तीन, समय तीन से चार, क्लियर। एक बराबर एक घंटा। ये देखो जैसे यहां समय चार यूनिट लगा, यहां तीन सौ किलोमीटर जाने में तीन यूनिट लगा, चार से तीन एक बराबर एक घंटा। तो बताओ ओरिजिनल स्पीड निकालने के लिए जहां ओरिजिनल स्पीड से चली है ट्रेन वहीं से ओरिजिनल स्पीड निकलेगी। ओरिजिनल स्पीड से ट्रेन ऊपर वाला तीन सौ, नीचे वाला तीन सौ, नीचे वाला तीन सौ ओरिजिनल स्पीड से गया क्योंकि एक्सीडेंट के पहले वाला तीन सौ है ये, क्लियर। तो एक बराबर एक घंटा, तीन बराबर तीन घंटा, तीन घंटे में तीन सौ प्रति घंटा सौ, यही चीज वहां से करनी है। स्पीड का रेशियो चार से तीन, तो समय का रेशियो तीन से चार, एक बराबर एक घंटा, ओरिजिनल स्पीड चार है, नई स्पीड तीन है, तो आपको ओरिजिनल स्पीड निकालने के लिए ओरिजिनल कॉलम में काम करना पड़ेगा, नए वाले कॉलम में नहीं। एक बराबर एक घंटा तो तीन बराबर तीन घंटा है ना, तीन बराबर तीन घंटा तो तीन घंटे में रेलगाड़ी कितनी गई तीन सौ, ये तीन सौ किलोमीटर के ऊपर काम चल रहा है। इधर तीन घंटे में तीन सौ, नई स्पीड से चार घंटे में तीन सौ, चार घंटे में तीन सौ तो नई स्पीड पिचहत्तर की आएगी, तीन घंटे में तीन सौ तो ओरिजिनल स्पीड सौ की आएगी। समझ आई बात? तो बताइए ओरिजिनल स्पीड सौ किलोमीटर प्रति घंटे है कि नहीं है, और नई स्पीड पिचहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे है कि नहीं बताइए। तो ओरिजिनल स्पीड कितनी आएगी, सौ किलोमीटर प्रति घंटे। समझे कि नहीं समझे बात को? तीन घंटे में तीन सौ प्रति घंटा सौ, तीन घंटे में तीन सौ प्रति घंटा सौ। अब एक चीज मैं थोड़ा सा डेटा चेंज करूंगा यहां से, है ना। डेटा चेंज करके अभी शीट पे मत जाओ आप, है ना, जो पीडीएफ दी उस पर मत जाइए, क्वेश्चंस पर, टाइप सेवन के क्वेश्चंस पर मत जाइए, मैं यहीं से डेटा चेंज करके थोड़ा सा मैं आपसे क्वेश्चन करता हूं, है ना, आप आंसर देना फटाफट स्पीड से, ठीक है, फटाफट स्पीड निकालना है हमें, है ना। ये सब मिटा देता हूं मैं, है ना, ठीक है। दो सौ किलोमीटर, ठीक है। एक मिनट रुको, मैं दे रहा हूं सवाल आपको, पहले मिटा देता हूं यहां से सब कुछ, ये भी मिटा देता हूं, अरे यार हटाए ना यार पूरा का पूरा। <laughs> रुको एक मिनट, है ना, ठीक है। अब देखिए आप यहाँ पर क्या है कहानी, सुनना आराम से, कोई जल्दी नहीं है, कोई जल्दी नहीं है, ठीक है। जल्दी का काम नहीं है ज्ञान लेना, धैर्य और कंसंट्रेशन, मजा आना चाहिए। ये दुर्घटना हुई रेलगाड़ी की, ठीक है, है ना। अब देखो मैं सवाल यहीं पर दे रहा हूं। रेलगाड़ी की चाल हो गई 5 से 4, क्या हो गई चाल? 5 से 4, है ना, चाल हो गई 5 से 4, है ना, ध्यान देना, ठीक है। सवाल दे रहा हूं मैं आपको, ठीक है, 5 से 4 हो गई, ठीक है। यदि यही दुर्घटना, यदि यही दुर्घटना 200 किलोमीटर आगे हुई होती, ये दुर्घटना कितने किलोमीटर आगे हुई, मान लो 100 किलोमीटर आगे हुई, यदि यही दुर्घटना 200 किलोमीटर आगे हुई होती, बी सिंसियर है ना, आंसर देना सभी फटाफट, ओरली आंसर आना चाहिए आप लोगों का, ठीक है, है ना। 200 किलोमीटर आगे हुई होती, ठीक है, तब यहां से यहां तक की चाल क्या हो जाएगी, 5, और इसके बाद वाली चाल क्या हो जाएगी, 4। बोलो समझे कि नहीं समझे, है ना। ये चाल 5 हो जाएगी और ये वाली चाल क्या हो जाएगी, 4। बोलो समझे कि नहीं समझे, क्लियर इतनी सी बात है ना, ठीक है। अब सुनो, हो गया सवाल, ये हो गया सवाल भैया। चलो बताओ ओरिजिनल चाल क्या है, हो गया सवाल बस, है ना। रुको रुको, डिले डिले डिले, एक मिनट डिले दे देता हूं मैं आपको। डिले ऐसा है कि यहां रेलगाड़ी 6 घंटा लेट हो रही थी और यहां रेलगाड़ी लेट हो रही है, लेट हो रही है 4 घंटा। अब बताओ ओरिजिनल स्पीड कितनी आएगी, बोलो जरा। ये सवाल दे दिया मैंने आपको आपके सामने, आप खुद भी सवाल बना सकते हो ऐसे, अरे आप खुद सवाल बना सकते हो यार। बताओ क्या आएगा आंसर इसका, बोलो जरा फटाफट जल्दी से, क्या आएगा आंसर इसका बताइए, बोलो बोलो बोलो, क्या आएगा उत्तर, क्या आएगा इसका। आज तो मैंने ना 100 स्क्वाट्स मारे, 100 स्क्वाट समझते हैं आप लोग। चलो इधर देखो आप लोग, हाँ क्या है कहानी, हाँ क्या पिक्चर भैया, आंसर आया कि नहीं आया आप लोगों को, ये बताओ पहले आप लोग, बोलो आया कि नहीं आया। 2 मिनट और लेता हूं मैं आराम से, कॉपी पेन से सॉल्व करो, ओरली कर सकता जो ओरली करे। बताओ स्पीड क्या आएगी, बोलो क्या आएगी स्पीड। मैं निकालूं ओरली, 1 बराबर 8, मेरी तो स्पीड आ गई, आ गई मेरी स्पीड। पता है कितनी स्पीड आएगी, 25 किलोमीटर प्रति घंटा स्पीड आएगी, 25, है ना। अब सुनो मेरी बात, ऐसा है 5 4 है तो टाइम क्या हो जाएगा, 4 से 5, 1 बराबर 2 घंटा आएगा क्या, बोलो। 1 बराबर 2 तो 4 बराबर 8 घंटा, इधर ही जाएंगे हमेशा। 8 घंटे में 200 तो प्रति घंटा 25, खत्म यार। 8 घंटे में 200 तो प्रति घंटा कितना आएगा, 25। 8 घंटे में 200 ना, जितना आगे शिफ्ट हुआ तो प्रति घंटा 25, 25 किलोमीटर प्रति घंटा ओरिजिनल स्पीड है इसकी। समझ आई कि नहीं बात? आपको सॉल्व करना है, क्यों सॉल्व करना है यार, देखो यहां रखोगे ना आप, बताऊं क्या सॉल्व करके पूरा डिजाइन बनाऊंगा, फिर से मिटाना पड़ेगा नया सवाल देने के लिए। चलो कोई नहीं, संघर्षी जीवन है। इधर देखो, यहाँ पाँच है तो यहाँ भी चाल क्या आएगी पाँच, यहाँ पाँच है तो यहाँ भी चाल पाँच, यहाँ चाल क्या है चार, है ना, चार है तो यहाँ चाल क्या है पाँच, यहाँ चाल क्या है चार, यहाँ भी चाल क्या है चार, तो इधर भी फर्क नहीं पड़ा, इधर भी फर्क नहीं पड़ा, फर्क केवल यहाँ से पड़ा। क्लियर है ना। तो स्पीड का रेशियो चार से पाँच है तो टाइम का रेशियो क्या हो जाएगा पाँच से चार, क्रॉस इनवर्स होता है, डिस्टेंस कांस्टेंट हो, है ना। तो एक यूनिट बराबर बताइए दो घंटे का फर्क है कि नहीं है, एक बराबर दो तो चार बराबर आठ, आठ घंटे में दो सौ तो प्रति घंटा पच्चीस। अच्छा ऊपर का टाइम क्यों नहीं ले रहा हूँ कि ऊपर तो नई स्पीड आएगी ना, क्योंकि यहाँ ये दो सौ किलोमीटर नई स्पीड से चला हुआ है, एक्सीडेंट के पहले वाली स्पीड यहाँ से आएगी ओरिजिनल वाली नीचे से, है ना। तो दो एक बराबर दो घंटा चार, आठ घंटे में दो सौ, तो प्रति घंटा कितना आएगा हिसाब किताब सौ। या फिर स्पीड होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो डिस्टेंस कितना है दो सौ और टाइम कितना है आठ घंटा, तो बताओ पच्चीस किलोमीटर प्रति घंटा आएगा कि नहीं आएगा? बोलो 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 बोलो, समझे के नहीं समझे, समझे के नहीं समझे तो बताइए स्पीड पच्चीस किलोमीटर प्रति घंटा आएगी कि नहीं आएगी? पच्चीस किलोमीटर पर आवर आएगी कि नहीं आएगी, आएगी कि नहीं आएगी? समझ गए क्या बात को? चलो एक और क्वेश्चन लेता ना, इसको मिटाता हूँ, एक और क्वेश्चन लेता हूँ मैं, है ना, ठीक है। मैं यही प्रैक्टिस ये रटवाऊँ, चाल ही रटवाऊंगा अभी मैं आपको, चिंता मत करो आप लोग, है ना। इसको मिटाता हूँ यहाँ से, इसको अरे यार हट, पूरा ही मिटाना पड़ता, कोई दिक्कत नहीं, कर लेंगे मेहनत, कोई नहीं जा रहा। दो सेकंड लगेंगे, दो नहीं पंद्रह से बीस सेकंड लगेंगे, नया सवाल बन जाएगा अभी आपके सामने आपकी स्क्रीन पर। चलो भैया एक और सवाल दे रहा हूँ, फटाफट उत्तर देना जरा, करो प्रैक्टिस करो, मैं खिला रहा हूँ, खेलो थोड़ा मेरे साथ साथ, थोड़े बच्चे बन जाओ थोड़ी देर के लिए, सीखने के लिए प्रैक्टिस का थोड़ा बच्चा बनना पड़ता है हमें। अब आप वो एटीट्यूड लाओगे कि नहीं सर हमको तो आगे आगे पढ़ाओ, ऐसा नहीं, खेलो थोड़ा, क्या दिक्कत है, एंजॉय करो ना चीज़ों को। चलो रेलगाड़ी चली चली चली, कहाँ से चली रेलगाड़ी, कहाँ से चली रेलगाड़ी? देवास से? नहीं यार, कहाँ से, कौन सा शहर घूमना आपको बताओ? अफ्रीका, दुबई, दुबई, दुबई से चली भैया रेलगाड़ी, बुलेट ट्रेन दुबई से चली है ना, और पाँच सौ किलोमीटर पे आके दुर्घटना हो गई। क्लियर है ना, पाँच सौ किलोमीटर पे आके दुर्घटना हो गई। क्लियर, समझ आई बात, ठीक है। दुर्घटना होने के बाद रेलगाड़ी की चाल दो तिहाई कर ले, रेलगाड़ी की चाल दो तिहाई हो गई, यानी कि यहां से यहां तक चाल तीन थी। देखो विद्यार्थी का दिमाग लगना तो चालू हो ही गया है, वो साथ में सॉल्व भी करता जा रहा है। स्पीड क्या आएगा, तीन से दो, है ना। स्पीड का रेशियो क्या आया आपका, तीन से दो, ठीक है, है ना, तीन से दो। यदि यही दुर्घटना कितना आगे होती, यदि यही दुर्घटना, यदि यही दुर्घटना, यदि यही दुर्घटना 600 किलोमीटर आगे होती। कितना? 600। यदि यही दुर्घटना 600 किलोमीटर आगे होती है ना, यहां रेलगाड़ी मान लो, यहां रेलगाड़ी मान लो, मान लो 5 घंटा लेट हो रही थी, यहां केवल 3.5 घंटा लेट हुई है ना। बताओ ओरिजिनल चाल क्या है, बताओ बताओ बताओ, मेरा तो आ गया, बताओ जल्दी बताओ फटाफट क्या आंसर आएगा। मेरा तो आ गया भैया आंसर, बोलो बोलो जल्दी बोलो फटाफट, बोलो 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 क्या है आंसर, फटाफट बोलो जरा, बोलो ना क्या है आंसर। 2/3 हो गई यानी कि 3 में से 2 है ना। बोलो क्या आएगी चाल, बोलो जल्दी बोलो फटाफट। 1.5 घंटा ना, 1.5 घंटे का फर्क है उधर, 1 बराबर 1.5 यानी कि 2 बराबर। मेरा तो आ गया चाल, क्या आएगी चाल बताओ। मेट्रो ट्रेन है भैया, बुलेट ट्रेन, तो चाल भी तो बुलेट ट्रेन जैसी ही आएगी ना, ये 50 60 70 80 चाल थोड़ी ना आएगी, अच्छी खासी चाल आएगी है ना। चलो भाई टाइम का रेशियो क्या हो गया, 2 से 3, 1 बराबर 1.5 घंटा, 1 बराबर 1.5 तो 2 बराबर 3 घंटा, 3 घंटे में कितने जा रही 600, 3 घंटे में 600 तो प्रति घंटा 200, 200 किलोमीटर प्रति घंटा ये चाल हो गई। हुआ होगा यार दिमाग में जाके, अब तो फिट हुआ होगा यार आप लोगों के, हैं हुआ ही होगा अब तो नहीं, ठीक है। अच्छा शीट का पहला क्वेश्चन करवाऊं क्या? चलो पहला क्वेश्चन करते हैं अपनी शीट का, है ना। इसको हटा दो, इसको भी हटा दो। चलो पढ़ता हूं पहले क्वेश्चन के डेटा फिल करते हैं यहां पर, है ना, एक एक करके, एक एक करके सारे डेटा फिलअप करते हैं, ठीक है ना। चलो टाइप 7 का क्वेश्चन नंबर 1, टाइप 7 का क्वेश्चन नंबर 1 क्लियर। आज जो क्वेश्चन लिखवाया ना स्टार्टिंग में, उस क्वेश्चन को कल की क्लास में भी रखना सामने, समझ आई बात है ना। उसी क्वेश्चन का डिस्टेंस निकाल के वहां से डिस्टेंस निकालना सिखाऊंगा आप लोगों को, है ना। अब इधर देखो यहां पर क्या है कहानी। हाँ भैया, एक रेलगाड़ी किसी स्टेशन से चलने के 3 घंटे बाद दुर्घटना। भैया 3 घंटे बाद एक्सीडेंट हुआ, ये एक्सीडेंट हुआ है ना। 75% गति से आगे बढ़ी, यानी कि 75% यानी कि वही 3 चौथाई हो गई, यानी कि 4 में से चाल क्या हो गई 3, 75% गति से आगे बढ़ी, 4 में से 3, है ना। अब आगे क्या बोला, 4 घंटे देरी से पहुंची, ठीक भैया, 4 घंटे देरी से पहुंची, ठीक है।
एक घंटा रुकना पड़ा, एक घंटा यहां रुकना पड़ा और चार घंटे देरी से पहुंची। ये जो रुकना पड़ा ना, अभी तक के सवाल मैंने कैसे करवाए थे जिनमें रेलगाड़ी रुकी नहीं, सीधे उड़ा के रास्ते में गाड़ी को उड़ा के सीधे आगे भाग गई, चाल कम करके, समझ आई बात। लेकिन यहां रेलगाड़ी जैसे एक्सीडेंट ज्यादा हुआ हो, एक घंटा रुकी, रुकने के बाद चार घंटा डिले। यदि वो न रुकती तो बताइए तीन घंटे का डिले होता क्या? यदि वो एक घंटा न रुकती, उड़ा के सीधे आगे बढ़ जाती चार के बाद तीन की चाल से, एक तीन घंटा डिले होता कि नहीं होता? तो हमेशा याद रखो, हम यहां स्टॉप वाला टाइम माइनस करके हमेशा कितना लेंगे, कटा हुआ टाइम। एक घंटा जो रुका ना, यदि न रुकती, हमें हर एक सवाल को किस नजर से देखना है, रेलगाड़ी को रोकना नहीं है, हमें उस प्लेटफॉर्म पे इमेजिन करना है कि एक्सीडेंट के बाद रेलगाड़ी रुकी ही नहीं है, सीधी गई वो, उड़ाते हुए किस चीज को सीधे गई, बस चाल चार से तीन हो गई। यदि वो सीधे जाती तो चार घंटे के बजाय केवल तीन घंटे की देरी होती कि नहीं होती? एक घंटा रुकना पड़ा, एक घंटा रुकना पड़ा तब जाके चार घंटे लेट हुई। यदि एक घंटा न रुकती तो केवल तीन घंटा लेट होती कि नहीं होती? तो जब भी सवाल को इस प्रकार से लिखोगे आप तो ध्यान रखना स्टॉप वाला टाइम हमेशा कट करना है आपको, क्योंकि हम सवाल उसी प्लेटफॉर्म पे सॉल्व करते हैं कि रेलगाड़ी रुकी नहीं। हम किस प्लेटफॉर्म पे सवाल को हल करेंगे? यदि सवाल में रेलगाड़ी को रोका है तो उसका रुकने वाला टाइम काट दो, हम ऐसा मानेंगे कि रेलगाड़ी एक घंटा नहीं रुकी। समझ आ रही बात? रेलगाड़ी एक घंटा नहीं रुकी, वो सीधी आगे गई। समझ आ रही बात? तो चार घंटे डिले की बजाय केवल तीन घंटा डिले रह जाएगा कि नहीं रह जाएगा, बोलो जरा। तो हमें सवाल को हमेशा इस प्रकार से चेंज करके रखना है। समझ आई बात? स्पीड निकालने में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यदि तीन घंटे की जगह चार घंटे भी रखोगे तो स्पीड निकालने में दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन जब आप डिस्टेंस वाली शॉर्टकट मेथड लगाओगे ना, तब आपको ऐसा परिवर्तन करना पड़ेगा। तो बस आदत डालो, एक चीज आज से अपने दिमाग में डाल लो कि हम सवाल को हमेशा किस प्लेटफॉर्म पे सॉल्व करेंगे। हम सवाल को हमेशा उस प्लेटफॉर्म पे सॉल्व करेंगे कि एक्सीडेंट होने के बाद गाड़ी रुकी नहीं, एक्सीडेंट होते से गाड़ी सीधे उड़ाते हुए आगे भाग गई। मारेंगे भैया लोग ड्राइवर को, समझ आ रही बात? रेलगाड़ी में नहीं मारते लेकिन <laughs> है ना, ठीक है, सीधे उड़ा के वो आगे चली गई, है ना। तो जो भी स्टॉप टाइम होगा उसको हमेशा डिले में से माइनस करेंगे तीन घंटा, है ना, सीधे भागते तो तीन घंटे का डिले होता है। क्लियर? अब आगे, यदि दुर्घटना उसी रेलवे लाइन पर डेढ़ सौ किलोमीटर आगे, चल भाई डेढ़ सौ किलोमीटर आगे होती वही दुर्घटना, कितना किलोमीटर आगे? डेढ़ सौ किलोमीटर आगे, तो रेलगाड़ी साढ़े तीन घंटे विलंब से पहुंचती। सीधी सीधी सी बात है भैया, एक्सीडेंट पर एक घंटा रुका तो एक घंटा यहां भी रुका, एक घंटा यहां रुकने के बाद साढ़े तीन घंटा विलंब है, यदि एक घंटा नहीं रुकती तो एक घंटा पहले ढाई घंटे का विलंब केवल होता कि नहीं होता बताओ। ध्यान रखना, ये हमेशा आपको करना है। एक्सीडेंट होने पर एक घंटा रुकना है बोल दिया, तो यहां भी सेम एक्सीडेंट यदि डेढ़ सौ किलोमीटर आगे होता, सेम एक्सीडेंट डेढ़ सौ किलोमीटर आगे होता, यानी कि जो एक घंटा वहां रुका वो एक घंटा रुकना यहां भी अप्लाई होगा ऑटोमेटिकली, क्योंकि सवाल ने पहले ही क्लियर कर दिया कि एक्सीडेंट होने की वजह से रेलगाड़ी को एक घंटा रुकना पड़ा। यदि सेम एक्सीडेंट डेढ़ सौ किलोमीटर आगे होता तो भी एक घंटा रुकना पड़ता, उसको नहीं बोले तो भी, समझ आ रही बात। तो एक घंटा रुकने पर साढ़े तीन घंटा डिले, लेकिन हम हमेशा माइनस करेंगे, सॉरी साढ़े तीन था ना, हम हमेशा सवाल को किस प्लेटफॉर्म पे सॉल्व करेंगे कि रेलगाड़ी नहीं रुकी, रेलगाड़ी नहीं रुकी, सीधे आई, तो हम साढ़े तीन घंटा को ढाई घंटा और तीन घंटा, ये है हमारा ओरिजिनल टास्क, है ना। समझ आई बात, क्लियर? चलो हो गया। और क्या, स्पीड तीन चौथाई, चार से तीन, चार से तीन, तो टाइम क्या हो जाएगा, तीन से चार, एक बराबर देखो जरा, एक बराबर आधा घंटा है क्या, एक बराबर आधा घंटा तो तीन बार आधा डेढ़ घंटा आएगा क्या, बोलो आएगा कि नहीं आएगा? एक बराबर आधा घंटा तो ओरिजिनल स्पीड तीन बार डेढ़ घंटा, यानी कि डेढ़ घंटे में डेढ़ सौ, डेढ़ घंटे में डेढ़ सौ तो प्रति घंटा सौ चाल आएगी कि नहीं आएगी बताओ? डेढ़ घंटे में डेढ़ सौ तो बताइए प्रति घंटा चाल सौ आएगी कि नहीं आएगी? डेढ़ घंटे में डेढ़ सौ तो प्रति घंटा सौ, या फिर स्पीड होता है भैया डिस्टेंस अपॉन टाइम, डिस्टेंस डेढ़ सौ किलोमीटर है और टाइम कितना है डेढ़, यानी कि तीन बटा दो घंटे, है ना, तो तीन बाय दो घंटे, है ना, तो तीन से पचास, पचास दूनी बताओ सौ किलोमीटर प्रति घंटे आएगा कि नहीं आएगा बोलो, आएगा कि नहीं आएगा? कितना किलोमीटर प्रति घंटे आएगा? सौ, बोलो आएगा कि नहीं आएगा? ठीक है, तो ये सौ किलोमीटर प्रति घंटे आएगी चाल। बोलो क्लियर है क्या इतनी सी बात सभी को, है ना? ये सौ किलोमीटर प्रति घंटे आएगा कि नहीं आएगा? क्लियर है, समझ रहे हो बात को? तो कर पाओगे सवाल को? तीन चौथाई चार तीन तीन चार, एक बराबर आधा तो तीन बराबर डेढ़, डेढ़ घंटे में डेढ़ सौ तो प्रति घंटा सौ, डेढ़ घंटे में डेढ़ सौ प्रति घंटा सौ, सौ किलोमीटर प्रति घंटे की चाल आ जाएगी। ओरली, ओरली करने की आदत डालना है। अब मेरा निवेदन आपसे, देखो इतने सवाल मैंने करवाए आपको, है ना, अब मेरी रिक्वेस्ट आपसे ये है थोड़ी सी, है ना, कि जितने भी सवाल हैं practice sheet और main sheet में टाइप सेवन में है, ध्यान से सुनना जो मैं बोल रहा हूं, होमवर्क करके लाना है। टाइप सेवन में जितने भी सवाल है practice sheet और main sheet में, सबकी स्पीड निकाल के लाना है कल की क्लास के पहले। टाइप सेवन में जितने भी सवाल है practice sheet और main sheet में, मेन पीडीएफ में, सारे के सारे सवाल का आप टाइप सेवन का स्पीड निकाल के लाओगे। डिस्टेंस निकालना हो निकालो, नहीं मर्जी नहीं निकालो, डिस्टेंस निकालना सिखाऊंगा मैं। क्या निकाल के लाना आप लोगों को? स्पीड। क्यों मैंने डिस्टेंस निकालना नहीं सिखाया? ताकि चीजें इजी रहे, आप घर पे जाके कर पाए। सिर्फ स्पीड निकालना सिखाया, एक ही काम पे हम बार बार चल रहे हैं, इससे मजा आता है करने में। समझ आई बात? अब घर में बैठोगे, थोड़ा सा दिमाग लड़ाओगे ना, वीडियो को रिपीट कर करके देखोगे, समझ में आएगा आपको। और सबसे अच्छी बात क्या खुशखबरी आज से हमारी, कि ढाई सौ से तीन सौ एमबी के अंदर हमारी क्लास खत्म होगी। जितनी बार चाहो उतनी बार रिपीट कर करके देखो, रिवीजन करो। समझ आ रही है बात? क्लियर? तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं है इसमें किसी को? क्लियर इतनी सी बात है ना। अब इसमें अभी टाइप सेवन में ऐसे सवाल भी है जहां दो बार एक्सीडेंट है, जहां दो बार एक्सीडेंट है सवाल में, उन सवालों को भी छोड़ देना, कल बताऊंगा मैं। समझ आ रही बात? जहां सवालों में दो बार एक्सीडेंट है उन सवालों को आप लोग छोड़ देना, वो सवाल मैं आपको कल करवाऊंगा। समझ आई बात? जहां सिर्फ ऐसे सवाल एक बार एक्सीडेंट है उन सवालों की स्पीड आपको निकाल के लाना है कल की क्लास के पहले। समझ आई बात? कल हमारा टाइप सेवन समाप्त हो जाएगा, है ना। और दो क्वेश्चन रेस वाले बाकी है, बताता हूं मैं, है ना, ठीक है, उसका एग्जाम्पल लेके बताता हूं आपको, ठीक है। चलिए ओके, बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं, है ना, थैंक यू।